हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Dr. Himanshu Sharma. स्वागत है आपका आज के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम पढ़ेंगे Physics क्या होती है। Physics को हिंदी में भौतिकी विज्ञान कहा जाता है। हम जो भी अपने आसपास जो भी प्राकृतिक घटनाएँ देखते हैं, जैसे पानी का झरना बहना, हवाई जहाज़ का उड़ना, ट्रेन का चलना, हमारा खुद का चलना, कार का चलना, या फिर सैटेलाइट और जो ये प्लैनेट्स हैं इनकी मूवमेंट, ये सभी Physics के ही पार्ट्स हैं। सबसे पहले हम इसकी तीन डेफिनेशंस देखेंगे। पहली डेफिनेशन है Physics is the branch of science which deals with study of laws of nature. मतलब कि जो प्रकृति के नियमों की पढ़ाई है, जो प्रकृति के नियमों की स्टडी है, वो क्या कहलाती है? Physics, यानी कि भौतिक विज्ञान कहलाती है। दूसरी डेफिनेशन है Physics is the branch of science which deals with matter, energy and their interactions. मतलब कि Physics एक साइंस की ब्रांच है जिसमें हम मैटर, एनर्जी और इन दोनों के इंटरेक्शंस, यानी कि इन दोनों का आपस में क्या रिलेशन है, उसकी हम स्टडी करते हैं Physics में। तीसरी डेफिनेशन जो है हमारे पास, ये काफ़ी प्रैक्टिकल डेफिनेशन है। Physics is the study of natural forces and energies such as light energy, sound waves, heat energy, electrical energy and mechanical forces. मतलब कि Physics क्या है? ये नेचुरल फोर्सेस और एनर्जी की स्टडी है। नेचुरल फोर्सेस और एनर्जी कौन सी है? Light energy, sound energy, heat energy, electrical energy और मैकेनिकल एनर्जी। इस तरह से ये कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं नेचुरल फोर्सेस और एनर्जीज के। तो इन सभी तीनों डेफिनेशन से हमें काफ़ी हद तक क्लियर हो जाता है कि Physics क्या है। हमारी डे टू डे लाइफ में, दैनिक दिनचर्या में जो भी हम आसपास प्राकृतिक घटनाएँ देखते हैं वो सभी Physics का ही पार्ट हैं। आइए अब हम देखते हैं कि Physics का ओरिजिन कहाँ से हुआ था। Physics जो है इसका जो स्टार्टिंग हुआ था वो हुआ था एक ग्रीक वर्ड फिजिक। एक ग्रीक वर्ड था फिजिक, जिसका मतलब है नॉलेज ऑफ नेचर, मतलब कि प्रकृति की जानकारी होना। ये ग्रीक वर्ड था फिजिक, वहाँ से आया ये Physics. तो इंग्लिश में इसे कहा जाता है Physics और हिंदी में कहा जाता है भौतिक विज्ञान। Physics जो है मैटर और एनर्जी के ऊपर बेस्ड है। अब साइंस जो है एक बहुत बड़ी टर्म है, एक जनरल टर्म है और साइंस में बहुत सारी ब्रांचेज आती हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो रेड कलर में है वो सारा का सारा Physics है और जो इसके नीचे Physics की है ब्रांचेज हैं, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं Physics का स्कोप है। Physics में इन सभी टॉपिक्स की पढ़ाई करते हैं।
और जो दूसरी साइंसेज हैं जैसे chemistry, biology, geology, geography, astronomy और एस्ट्रोलॉजी, इनमें दूसरे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई की जाती है। है ये भी साइंस के ही एग्जाम्पल, ये भी साइंस की ब्रांचेज हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी ब्रांच है साइंस की वो है Physics. क्यों? क्योंकि इसमें हम मैटर और एनर्जी से डील करते हैं। Physics का जो स्कोप है, Physics में हम क्या पढ़ते हैं? Physics में पढ़ते हैं हम क्लासिकल मैकेनिक्स, वर्क और एनर्जी, थर्मोडायनेमिक्स, ग्रेविटेशन, मास और फोर्स, मोशन, पोजीशन, ये सारे टॉपिक्स जो हैं हम Physics में स्टडी करते हैं। आइए अब हम देखते हैं who is the father of Physics, मतलब कि Physics के फील्ड में Physics के पिता किसको कहा जाता है। Mister Galileo Galilei is called the father of modern Physics. एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम गैलीलियो गैलीली था, उन्हें Physics का पिता कहा जाता है क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन दी थी Physics के फील्ड में, जैसे कि मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स और टेलीस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट्स की डेवलपमेंट। उन्होंने बहुत सारे प्लैनेट्स की खोज की और उनको देखने के लिए बहुत सारे टेलीस्कोप्स की डेवलपमेंट की, इसलिए इसको आ, उन्होंने बहुत सारे प्लैनेट्स की खोज की और बहुत सारे टेलीस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट्स की डेवलपमेंट की, इसलिए उन्हें फादर ऑफ Physics कहा जाता है। आइए अब हम देखते हैं कुछ लॉज Physics के, कुछ प्रकृति के नियम जो कि हमारी डे टू डे लाइफ में यूज़ होते हैं, जैसे कि Newton's law of motion, Newton's law of universal gravitation, Archimedes principle of buoyant force. Buoyant force कौन सी होती है? अपवर्ड फोर्स। जैसे पानी में अगर आप हवा से भरी हुई कोई गेंद दबाने की कोशिश करेंगे, डालने की कोशिश करेंगे, तो पानी नीचे से एक फोर्स देता है बॉल को, जो कि उसके वेट के बराबर होती है, तो इसको बोला जाता है Archimedes principle of buoyant force. Next है हमारे पास law of conservation of energy, मतलब कि एनर्जी को ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है और ना ही इसे पैदा किया जा सकता है, बस इसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो ये कुछ लॉज हैं जो कि हमारी डे टू डे लाइफ में यूज़ होते हैं, जिनसे हमें पता लगता है कि Physics जो है हमारे चारों ओर फैली हुई है और हमें उसकी मैथमेटिकल एनालिसिस और उसको समझने की काफ़ी ज़रूरत है इस Physics सब्जेक्ट में। ऊपर हमने देखा कि Physics के फादर कौन थे, मिस्टर गैलीलियो गैलीली, जिन्होंने मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स और एडवांसमेंट टेलीस्कोप इंस्ट्रूमेंट दिया। और यहाँ पर हमने देखा कि कुछ Physics के लॉज हैं, जैसे कि Newton's law of motion, Newton's law of gravitation, Archimedes principle of buoyant force, law of conservation of energy.
आइए अब हम देखते हैं कि कुछ बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या होती हैं Physics में। Physics में सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ आइडेंटिफाई की गई हैं, जो कि इस प्रकार हैं। नंबर वन, लेंथ, इसका यूनिट होता है मीटर एसआई में। दूसरी बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है मास, इसका बेसिक एसआई यूनिट है किलोग्राम। तीसरी बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है हमारे पास टाइम, जिसका बेसिक यूनिट है सेकंड। चौथी बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट होता है एम्पियर। फिर है टेम्परेचर, टेम्परेचर का यूनिट है केल्विन। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, इसका यूनिट है मोल, इसको एम ओ एल से डिनोट किया जाता है। जो लास्ट हमारे पास बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है सातवीं, वो है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका यूनिट होता है कैंडेला और इसको सी डी से डिनोट किया जाता है। अब हम देखते हैं कि डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या होती हैं और वो बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज से कैसे ऑब्टेन की जाती हैं। डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ वो क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ से ऑब्टेन की जाती हैं। या तो बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ को मल्टीप्लाई किया जाता है या डिवाइड किया जाता है या कुछ और मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा के जो है डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ और उनके यूनिट्स को बेसिक फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज़ से ऑब्टेन किया जाता है। चलिए शुरुआत करते हैं। देर आर सो मैनी, बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं। सबसे पहले हमारे पास हम एग्जांपल के तौर पे लेते हैं स्पीड, गति। स्पीड का फार्मूला है डिस्टेंस अपॉन टाइम। ये देखिए डिस्टेंस और टाइम दोनों फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं, तो इन दोनों को अगर हमने यहाँ पर डिवाइड में रखा है तो ये किसके बराबर बन गई है, डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ के। यूनिट्स भी देख लेते हैं इनके, मीटर पर सेकंड, स्पीड का यूनिट क्या हो गया, मीटर पर सेकंड। चलिए आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट हमारे पास डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज है वेलोसिटी। वेलोसिटी का फार्मूला होता है displacement over time, displacement over time, इसका यूनिट है मीटर पर सेकंड। जो थर्ड हमारे पास डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज है, इसको हम स्मॉल ए से डिनोट करते हैं। इसका फार्मूला है initial velocity u minus final velocity v divide by time t, और इसका फार्मूला होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। जो चौथी हमारे पास डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज है यहाँ पर, उसका नाम है फोर्स, बल। इसका फार्मूला है मास इनटू एक्सेलरेशन। इसका यूनिट है, मास का यूनिट होता है किलोग्राम और एक्सेलरेशन का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इन दोनों का प्रोडक्ट में रख देंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास, किलोग्राम इंटू मीटर स्क्वायर, और इसको कहा जाता है वन न्यूटन।
और नेक्स्ट हमारे पास डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ है, जिसे कहा जाता है डेंसिटी। डेंसिटी का फार्मूला है मास अपॉन वॉल्यूम। इसका यूनिट है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। मास का यूनिट होता है किलोग्राम, वॉल्यूम का यूनिट होता है पर मीटर क्यूब। तो ये हमारे पास यूनिट डिराइव होके आ गया। जैसे फिजिकल क्वांटिटी को हमने डिराइव किया है, ऐसे ही इसका यूनिट भी डिराइव किया जा सकता है। और ये हमारे पास कुछ एग्जाम्पल हैं डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ के। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। इस वीडियो लेक्चर में मैंने आपको Physics के बारे में समझाया है कि Physics क्या होती है। मैंने Physics की इंट्रोडक्शन दी है और Physics की कुछ फंडामेंटल और डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में आपको बताया है। Thank you very much. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। Thank you very much.